हेलो एवरीवन, जय हिंद। अगर आप अपने परचेस आईटीसी का reconciliation कर रहे हैं, मतलब थ्री बी में कितना क्लेम किया है, जीएसटीआर टू ए में कितना आया है और हमारे बुक्स में कितना है और वो जो गैप आ रहा है वो किस वजह से आ रहा है, तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम पूरे साल का आईटीसी रिकंसाइल कैसे कर सकते हैं और वो भी बहुत ही कम समय में। जैसा कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जीएसटीआर थ्री बी में हमने कितना आईटीसी क्लेम किया है वो है, यहाँ पर जीएसटीआर टू ए का आईटीसी है और यहाँ पर बुक्स ऑफ अकाउंट का आईटीसी है और यहाँ पर आप देखेंगे तो तीनों में डिफरेंस कितना है ये है। अगर आप चाहते हैं तो आप इसको पांच मिनट के अंदर बना सकते हैं और वीडियो के लास्ट में मैं इसे एक मैजिक ट्रिक्स बताऊंगा जिसका यूज करके आप यहाँ पर जो गैप आता है ये गैप किस वजह से आ रहा है इसको आप दो मिनट में फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। अभी मैं आपको ये डिटेल में समझाने वाला हूँ, इसलिए यहाँ पर देर लग सकता है, लेकिन ये पाँच मिनट का काम है।
तो मेरा नाम आदित्य है। अब ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Let's begin.
तो अभी सबसे पहले मैं इस डेटा को डिलीट कर देता हूँ और G S T R three B का डेटा डाउनलोड करने के लिए मैं GST पोर्टल पे जाता हूँ। यहाँ पर सर्विसेज, यहाँ पर रिटर्न और यहाँ पर tax liability and ITC comparison. यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करना है, यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन सर्च और यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ। यहाँ पर फोर नंबर पर है input tax credit claim and due, यहाँ पर प्लस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर डाउनलोड सीएसवी इसको सिलेक्ट करना है। अभी मैं यही से इसको ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ITC claim in GSTR three B और यहाँ पर ITC auto drafted in GSTR two A. लेकिन अभी हम जीएसटीआर टू ए का डेटा यहाँ से नहीं लेंगे क्योंकि हम ईयरली reconciliation कर रहे हैं, तो हम जीएसटीआर नाइन से इस डेटा को लेंगे। तो मैं सिर्फ यहाँ पर जीएसटीआर थ्री बी का डेटा लेता हूँ। यहाँ पर आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और यहाँ पर मार्च तक कंट्रोल सी और यहाँ पर control alt V, V enter. तो अभी देखिए जीएसटीआर थ्री बी का डेटा यहाँ पर आ चुका है। अभी यहाँ पर हमें जीएसटीआर टू ए का डेटा लाना है, तो उसके लिए सर्विसेज में जाएंगे, यहाँ पर रिटर्न और यहाँ पर annual return, यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन सर्च, यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर annual return GSTR नाइन इसको ओपन करना है। यहाँ पर do you want to file nil return, यहाँ पर नो करना है और नेक्स्ट करना है। यहाँ पर नीचे जाना है, यहाँ पर देखिए download table eight A document detail. अभी टेबल एट ए मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए टेबल एट है, मैं इसको ओपन कर देता हूँ। यहाँ पर टेबल एट है अदर आईटीसी रिलेटेड इंफॉर्मेशन और ए है ITC as per GSTR two A, मतलब ये जो आईटीसी है वो जीएसटीआर टू ए के हिसाब से है और ये जीएसटीआर नाइन में रिफ्लेक्ट हो रहा है। अगर हम यहाँ से डेटा लेंगे तो reconciliation में हमारा जो डेटा होगा वो यहाँ से ऑटोमेटिक मैच हो जाएगा। तो मैं यहाँ से नीचे आता हूँ, बैक जाता हूँ, और यहाँ पर download table eight A document detail इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए ये डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर मैं शो इन फोल्डर कर देता हूँ, इसको कॉपी कर देता हूँ कंट्रोल सी और यहाँ पर डेस्कटॉप पर पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी। यहाँ पर राइट क्लिक करके मैं यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ क्योंकि ये जिप फाइल है। एक्सट्रैक्ट, इस फोल्डर को ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो है वो हमारे G S T R two A का रिपोर्ट है। यहाँ पर बी टू बी इनवॉइस है, यहाँ पर बी टू बी अमेंडमेंट है, यहाँ पर सी डी एन आर और यहाँ पर C D N R amendment. तो अभी इसको आपको थोड़ा फॉर्मेटिंग करना पड़ेगा। मैं आपको डिटेल में बताता हूँ इसको फॉर्मेटिंग कैसे करना है, मतलब आपको आगे कोई तकलीफ नहीं आएगी। तो यहाँ पर हेडिंग पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो और इसको पूरा सिलेक्ट करना है और कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो और इसको पूरा सिलेक्ट करना है। इसके बाद इसको कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर शिफ्ट एफ इलेवन प्रेस करता हूँ, मतलब एक नया टैब में मैं इसको लेता हूँ और यहाँ पर मैं कंट्रोल वी यानी पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर कंट्रोल ए करके मैं पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर फॉर्मेट में जाकर ऑटो फिट कॉलम विथ और इसके लिए शॉर्टकट है अल्ट एच ओ आई। तो ये ऑटो फिट हो चुका है। अभी ये जो हेडिंग है वो दो रो में है, इसके लिए यहाँ पर फिल्टर लगाने में प्रॉब्लम हो जाएगा। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर देता हूँ, इनवॉइस नंबर से लेकर इनवॉइस वैल्यू तक, कंट्रोल सी और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं आगे जाता हूँ और यहाँ पर आईजीएसटी से लेकर CGST, control C control V और यहाँ पर नीचे का रो मैं राइट क्लिक करके यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। और इस शीट को रीनेम करने के लिए मैं अल्ट एच ओ आर और यहाँ पर अपडेटेड लिख देता हूँ, एंटर। अभी जैसे हम नीचे जाएंगे तो ये जो हेडिंग है वो गायब हो जाएगी, लेकिन हम इस हेडिंग को परमानेंट रखना चाहते हैं तो इसके नीचे के रो को हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर व्यू में जाकर यहाँ पर फ्रीज पेन्स, यहाँ पर इसके लिए शॉर्टकट है अल्ट डब्ल्यू एफ एफ। तो ये देखिए ये जो हेडिंग है वो फ्रीज हो चुकी है। अभी हमारा बी टू बी हो गया। अभी यहाँ पर B to B amendment, B to B amendment मतलब क्या होता है, ये जो कुछ पार्टीज ने बी टू बी में इनवॉइस अपलोड किए है उनको बाद में इन्होंने अमेंड किया है। तो हमेशा हमें ये जो अमेंडमेंट वैल्यू है उसको कंसिडर करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी कर देता हूँ, control shift right arrow, control shift down arrow, copy. यहाँ पर एक दूसरे वर्कशीट में जाने के लिए मैं कंट्रोल पेज अप और कंट्रोल पेज डाउन इनका इस्तेमाल करना है। तो मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। अभी सेम मैं यहाँ पर इनवॉइस नंबर से लेकर यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसी तरह से यहाँ पर आईजीएसटी से लेकर सेस तक कंट्रोल सी कंट्रोल वी और नीचे वाले रो को डिलीट कर देता हूँ।
लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो ये जो कॉलम है वो यहाँ पर ऑर्डर में नहीं है, मतलब यहाँ पर GST पीरियड है, यहाँ पर जो है इनवॉइस नंबर है, लेकिन हमें यहाँ पर चाहिए GST नंबर। तो यहाँ से हमें इसको यहाँ पर लेके जाना है। तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ GST नंबर से लेकर यहाँ तक, और मैं यहाँ पर जाऊंगा तो एक फोर एरो का सिंबल बन रहा है। यहाँ पर मैं शिफ्ट प्रेस करूंगा और राइट क्लिक करके इसको ड्रैग करूंगा और यहाँ पर देखिए ये जो लाइन बन रही है इसको हमें बराबर से एडजस्ट करना है। मतलब देखिए ये जो लाइन ऊपर नीचे हो रही है, देख रहे हैं ग्रीन लाइन, इसको हमें यहाँ पर एडजस्ट करना है और छोड़ देना है। तो देखिए GST नंबर यहाँ पर आ चुका है और इनवॉइस नंबर यहाँ पर जा चुका है। उसी तरह से ये जो ट्रेड नेम है इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पर फोर एरो शिफ्ट यहाँ पर ड्रैग कर देता हूँ और यहाँ पर छोड़ देता हूँ। इस तरह से यहाँ पर जो मेन मेन डेटा है वो आपको एक दूसरे के नीचे लाना है, मतलब पीरियड, GST नंबर, यहाँ पर नेम, इनवॉइस नंबर, यहाँ पर इनवॉइस टाइप को कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, यहाँ पर इनवॉइस डेट को कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, और यहाँ पर इनवॉइस वैल्यू है इसको मैं पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ कंट्रोल एक्स और इसके नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी देखिए हमारा डेटा यहाँ पर एडजस्ट हो चुका है। तो अभी मैं इसको फिल्टर लगाता हूँ, यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ control shift right arrow, control shift down arrow और फिल्टर लगाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट एल। तो फिल्टर लग चुका है। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल डाउन एरो। अभी हमें देखना है कि ये जो इनवॉइस नंबर है वो ऊपर कहाँ पर है। तो मैं क्या करता हूँ, इस GST नंबर को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, यहाँ पर फिल्टर को ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर सर्च में इसको पेस्ट कर देता हूँ। ओके, उसी तरह से मैं इस इनवॉइस नंबर को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर इसको सर्च कर देता हूँ, कंट्रोल वी। ओके, तो यहाँ पर देखिए दो इनवॉइसेस है, ये ओरिजिनल है और यहाँ पर ये अमेंडेड है। तो हमेशा हमें जो है वो अमेंडेड कंसिडर करना है। तो हम यहाँ पर जाके देखेंगे तो यहाँ पर अमेंडमेंट क्या हुई है। तो यहाँ पर देखिए GSTIN is amended, मतलब ये जो पार्टी है इसने पहले हमें क्रेडिट दिया था, लेकिन बाद में उसने GST नंबर अमेंडमेंट किया और इस इनवॉइस में दूसरे किसी का GST नंबर डाल दिया। और यहाँ पर देखिए आईटीसी अवेलेबल, तो यहाँ पर नो है, मतलब इस इनवॉइस का आईटीसी हमें नहीं मिलने वाला। तो पहले इनवॉइस का भी नहीं मिलेगा क्योंकि इसने अमेंड किया है, और अमेंड इनवॉइस का भी नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर उसने दूसरे का GST नंबर डाल दिया और यहाँ पर आईटीसी अवेलेबल तो नो है, मतलब यहाँ पर आईटीसी अवेलेबल में अगर नो होगा तो हम वो आईटीसी नहीं ले सकते। तो मैं इन दोनों को सिलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पर शिफ्ट स्पेस, तो ये पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर अल्ट कॉलन, मतलब ये जो डेटा है वो फिल्टर डेटा है। अगर हम डायरेक्ट डिलीट करेंगे तो इसके बीच का भी डिलीट हो सकता है, इसलिए हमें अल्ट कॉलन को प्रेस करना है। उसके बाद इसको डिलीट करने के लिए कंट्रोल माइनस, तो ये देखिए ये डिलीट हो चुका है। अभी हमें यहाँ पर सारे फिल्टर को हटाना है, इसके लिए शॉर्टकट है अल्ट ए सी।
तो यहाँ पर देखिए सारे फिल्टर हट चुके हैं। अभी मैं नीचे जाता हूँ और यहाँ पर हमें अभी इस दो इनवॉइस को देखना है। तो अगेन मैं इसको कंट्रोल सी करके कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। लेकिन इसके लिए मैं एक आपको शॉर्टकट ट्रिक्स बताता हूँ। आपको यहाँ पर ये जो एरो दिख रहा है वहां पर जाना है और यहाँ पर मोर कमांड इसमें जाना है। यहाँ पर आपको ऑल कमांड सेलेक्ट करना है और यहाँ पर ऑटो फिल्टर आपको ए टाइप करना है और नीचे आना है। तो ये देखिए ऑटो फिल्टर, इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ऐड करना है। यहाँ पर देखिए ये ऐड हो चुका है, अभी ओके करना है। इसका फायदा क्या होता है, मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और ऑटो फिल्टर पर क्लिक करूंगा तो ये ऑटोमेटिक फिल्टर हो जाएगा। देखिए, या फिर इसके लिए शॉर्टकट भी है, मैं यहाँ पर अल्ट ए सी कर देता हूँ, यानी सारे फिल्टर ओपन कर देता हूँ। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और अल्ट प्रेस करता हूँ, तो इसके लिए शॉर्टकट है फोर। अगर मैं यहाँ पर फोर प्रेस करूंगा तो देखिए फिल्टर लग चुका है। इस तरह से ऑटो फिल्टर का इस्तेमाल करके आप तुरंत फिल्टर कर सकते हैं। उसके बाद ये इनवॉइस नंबर मैं यहाँ पर अल्ट फोर कर देता हूँ, तो ये जो है वो ओरिजिनल इनवॉइस है और ये अमेंडेड इनवॉइस है। हम यहाँ पर जाकर देखेंगे तो यहाँ पर आईटीसी अवेलेबल यस है, तो हम जो पहले वाले इनवॉइस है इसको डिलीट कर देंगे। Shift space control minus alt A C. अभी हमें ये इनवॉइस देखना है सेवन ट्वेंटी वन, तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर अल्ट फोर और यहाँ पर सेवन ट्वेंटी वन अल्ट फोर, और हम यहाँ पर जाकर देखेंगे तो आईटीसी अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करके शिफ्ट स्पेस कंट्रोल माइनस, मतलब पहले वाला जो इनवॉइस है उसको डिलीट कर देता हूँ, अल्ट ए सी। तो अभी मैं इस हेडिंग को डिलीट कर देता हूँ, शिफ्ट स्पेस कंट्रोल माइनस। अब यहाँ पर सी डी एन आर मतलब क्रेडिट एंड डेबिट नोट, तो यहाँ पर आप टाइप देखेंगे तो यहाँ पर सी एन मतलब क्रेडिट नोट है, अगर डेबिट नोट होगा तो यहाँ पर डी एन होगा। अभी आपको मालूम है कि आपके पार्टी ने आपको अगर क्रेडिट नोट दिया है तो वो जो आईटीसी है वो लेस हो जाता है, अगर डेबिट नोट दिया है तो वो जो आईटीसी है वो हमें ऐड करना है। तो यहाँ पर क्रेडिट नोट है मतलब वो आईटीसी लेस हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं इसको कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर आकर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी हम इन कॉलम को एडजस्ट करते हैं, तो मैं इसको फटाफट एडजस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, यहाँ पर जाता हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, यहाँ पर जाकर control minus, period, GST number, name, यहाँ पर मैं इनवॉइस नंबर को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल एक्स, यहाँ पर कंट्रोल वी, और यहाँ पर डेट से यहाँ पर सिलेक्ट करके कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी। अभी मैं इन अमाउंट को माइनस में कन्वर्ट करता हूँ, इसके लिए माइनस वन एंटर, और इसको कॉपी करना है, कंट्रोल सी, इन सारे वैल्यू को सिलेक्ट करना है शेष तक, और यहाँ पर कंट्रोल अल्ट वी, यहाँ पर एम, मतलब मल्टीप्लाई, ओके। तो ये देखिए ये अमाउंट जो है वो सारे माइनस में कन्वर्ट हो चुके हैं, मतलब ये जो परचेस के आईटीसी है उसमें से क्रेडिट नोट है वो माइनस हो जाएंगे और डेबिट नोट हो गए तो हमें वैसे के वैसे रखने हैं, क्योंकि डेबिट नोट पर परचेस की तरह हमें आईटीसी मिलता है। तो अभी मैं इस हेडिंग को डिलीट कर देता हूँ, डिलीट। तो अभी यहाँ पर आईटीसी अवेलेबल है, यहाँ पर आपको ओपन करना है और यहाँ पर ये जो नो है उनको डिलीट करना है, ओके। तो ये आईटीसी अवेलेबल क्यों नहीं है, ये रिवर्स चार्ज डॉक्यूमेंट है, मतलब ये जो है वो रिवर्स चार्ज है। तो इसको डिलीट करने के लिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, मतलब ये पूरा जो कॉलम है वो सिलेक्ट हो चुका है। शिफ्ट स्पेस, मतलब ये जो पूरे सारे रोज है वो सिलेक्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर अल्ट सेमीकोलन, तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक लाइन आ रही है, मतलब ये जो फिल्टर डेटा है वही सिर्फ सिलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर कंट्रोल माइनस, तो ये डिलीट हो चुका है। और सारे फिल्टर को हटाने के लिए अल्ट ए सी प्रेस करना है। अभी मैं यहाँ पर मैच करने के लिए सम लगाता हूँ, is equal to sum tab, यहाँ पर पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज इंटर, और इसको कॉपी करके यहाँ पर पूरा पेस्ट कर देता हूँ। इसको मैं कंट्रोल स्पेस प्रेस करके इन सारे कॉलम को सिलेक्ट करूंगा, या फिर आप यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हैं। बाद में होम टैब में जाता हूँ और यहाँ पर कॉमा लगाता हूँ और यहाँ पर मैं डेसिमल को हटा देता हूँ। अभी मैं यहाँ पर दोबारा नाइन में जाता हूँ, यहाँ पर टेबल नंबर एट इसको ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए ये जो आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी है वो मैच हो रहा है कि नहीं ये हम देखते हैं। Nine fifty eight, eight eight nine, nine fifty eight, eight eight nine, two eight nine six five seven eight, two eight nine six five seven eight, यहाँ पर two eight nine six five seven eight, two eight nine six five seven eight. मतलब इस डेटा से हम रिकंसाइल करेंगे तो वो ऑटोमेटिक जीएसटीआर नाइन से मैच हो जाएगा, मतलब annual return करते वक्त आपको कोई तकलीफ नहीं आएगी। अभी इस डेटा को हमें यहाँ पर जीएसटीआर टू ए में डालना है, तो हमें डेट वाइज डालना है, लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो ये जो डेट है वो फॉर्मेट में नहीं है, तो आपको यहाँ पर इस डेट को पूरा सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, और यहाँ पर जो स्लैश है उसको मैं डैश में कन्वर्ट करूंगा। इसके लिए कंट्रोल एच, यहाँ पर फाइंड what, यहाँ पर हमें स्लैश डालना है, यहाँ पर रिप्लेस विथ, यहाँ पर डैश डालना है, रिप्लेस ऑल, ओके क्लोज। तो यहाँ पर देखिए ये जो है वो डेट फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुका है। अभी मैं यहाँ पर इनवॉइस डेट से यहाँ पर टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी इसको पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो। इस पूरे डेटा को सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर पाइवट टेबल लगाऊंगा। इसके लिए इंसर्ट में जाना है और यहाँ पर पाइवट टेबल, या फिर इसके लिए शॉर्टकट है अल्ट एन वी, इंटर। अभी यहाँ पर इनवॉइस डेट को मैं रोज में लूंगा, उसके बाद आईजीएसटी को मैं वैल्यूज में लेता हूँ, सीजीएसटी को वैल्यूज में लेता हूँ और एसजीएसटी को वैल्यूज में लेता हूँ। अभी ये ईयर वाइज है, इसलिए मैं यहाँ पर राइट क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर ग्रुप और यहाँ पर क्वार्टर और ईयर को हटा देता हूँ क्योंकि मैं सिर्फ मंथ वाइज चाहता हूँ। ओके, तो ये मंथ वाइज हो चुका है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो अप्रैल मई जून ये नीचे है, यहाँ पर जनवरी फरवरी मार्च ये ऊपर है, लेकिन हमारा फाइनेंशियल ईयर है वो अप्रैल से स्टार्ट होता है, तो ये जनवरी फरवरी मार्च जो है वो हमें नीचे चाहिए। तो मैं यहाँ पर जान पर राइट क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर मूव और यहाँ पर मूव टू एंड, मतलब ये जनवरी है वो एंड में मूव हो चुका है। यहाँ पर फरवरी राइट क्लिक, यहाँ पर मूव और यहाँ पर मूव टू एंड, यहाँ पर March right click move, move to end. तो यहाँ पर देखिए अप्रैल मई जून और यहाँ पर जनवरी फरवरी मार्च। अभी मैं इस डेटा को आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी और यहाँ पर control alt V, V enter, मतलब स्पेशल पेस्ट, मतलब देखिए कंट्रोल अल्ट वी यहाँ पर वैल्यू, उसके लिए वी प्रेस करना है। ओके, तो यहाँ पर GSTR 2A की अमाउंट यहाँ पर आ चुकी है और वो GSTR 9 से मैच है। और यहाँ पर बुक्स ऑफ अकाउंट, मतलब हमारे बुक्स में जो परचेस है उसका डेटा हमें यहाँ पर डालना है। तो ये हमारा परचेस है जिसको मैंने टैली से एक्सपोर्ट किया है और इसके नीचे मैंने क्रेडिट नोट को माइनस में डाला है और डेबिट नोट को प्लस में डाला है। इसलिए आपका purchase, debit note, credit note, इसका रिपोर्ट अलग-अलग आता है, तो आपको इसको कंबाइन करना है। क्रेडिट नोट जो है वो माइनस में डालने हैं क्योंकि उसका आईटीसी लेस होता है और डेबिट नोट को प्लस में डालना है। अभी मैं इसको पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, control shift right arrow, control shift down arrow, alt and V, enter, यहाँ पर डेट, यहाँ पर आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, यहाँ पर right click, group, quarter, year, सिर्फ मंथ रखता हूँ और ओके। जनवरी right click, move, move to end, February right click, move, move to end, March right click, move, move to end. अब यहाँ पर आईजीएसटी देखिए ये काउंट में आ चुका है, मतलब एक काउंट हो चुका है, लेकिन हमें सम चाहिए। यहाँ पर देखिए sum of CGST, sum of SGST, हमें ये भी सम में चाहिए, काउंट में नहीं चाहिए। तो आपको एक बार चेक करना है कि ये कौन से फॉर्मेट में है। तो मैं यहाँ पर राइट क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर वैल्यू फील्ड सेटिंग और यहाँ पर सम सिलेक्ट करता हूँ और ओके कर देता हूँ। अभी देखिए ये सम में आ चुका है। अभी मैं इसको यहाँ से कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर बुक्स ऑफ अकाउंट में यहाँ पर control alt V, V enter. यहाँ पर देखिए अप्रैल का यहाँ पर कोई भी डेटा नहीं है क्योंकि अप्रैल में लॉकडाउन था। अब यहाँ पर डिफरेंस है तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि आपको समझा सकूं। डिलीट, यहाँ पर difference between three B and books, यहाँ पर आईजीएसटी पर क्लिक करेंगे, इज इक्वल टू, यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर थ्री बी है उसका आईजीएसटी माइनस यहाँ पर बुक्स का आईजीएसटी, इंटर, और इसको कॉपी करके हम यहाँ पर नीचे तक पेस्ट करेंगे, कंट्रोल वी। तो आपको यहाँ पर कहाँ कहाँ डिफरेंस है वो मिल जाएगा। इसको फाइंड आउट कैसे करना है इसकी मैं आपको एक मैजिक ट्रिक्स बताऊंगा, जिसका इस्तेमाल करके आप दो मिनट के अंदर इस गैप को फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, इसके वजह से यहाँ पर टाइम लग रहा है, नहीं तो ये पांच मिनट का काम है। यहाँ पर difference two A versus books, तो यहाँ पर इज इक्वल टू यहाँ पर टू ए का आईजीएसटी माइनस यहाँ पर बुक्स का आईजीएसटी, इंटर, इसको कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अभी टू ए और बुक्स में यहाँ पर गैप रहेगा क्योंकि बहुत सारे पार्टीज है वो जीएसटी वन फाइल ही नहीं करते हैं। यहाँ पर two A versus books is equal to यहाँ पर two A minus books, enter, और इसको कॉपी करके मैं नीचे तक पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। तो अभी मैं आपको इस गैप को फाइंड आउट कैसे करना है इसकी एक ट्रिक्स बताता हूँ। अगर आपको थ्री बी एंड बुक्स का डिफरेंस फाइंड आउट करना है तो आपकी जो थ्री बी की वर्किंग रहेगी उसमें आपका परचेस रजिस्टर रहेगा और आपका बुक्स का परचेस रजिस्टर इसको लेना है, या फिर आप जीएसटी टू ए और बुक्स इसका डिफरेंस फाइंड आउट करना चाहते हैं तो जीएसटी टू ए लेना है और बुक्स लेना है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ GST two A and books. तो ये जो हमारा डेटा है वो हमारा बुक्स है। तो मैं यहाँ पर GST number, taxable, IGST, CGST, SGST, control shift down arrow, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल एन मतलब न्यू शीट, और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर टाइप लिख देता हूँ, टाइप इंटर, और ये बुक्स का है इसलिए मैं यहाँ पर बुक्स लिख देता हूँ, इंटर, इसको कॉपी करके मैं पूरा नीचे पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी, यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पर व्यू, प्रीस्पेंस, प्रीस्पेंस। अभी मैं नीचे आता हूँ और इसके नीचे मैं टू ए का डेटा पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी हमने ये टू ए का जो डेटा है वो यहाँ पर प्रिपेयर किया था। यहाँ पर GST नंबर, यहाँ पर देखिए टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, इसको पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर इसके नीचे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए GST नंबर यहाँ पर सही से आ चुका है। यहाँ पर मैं टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, इसको कंट्रोल एक्स मतलब कट कर देता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी ये एक दूसरे के नीचे आ चुके हैं, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं टू ए लिख देता हूँ, कॉपी कंट्रोल सी और नीचे आकर पूरा मैं पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी।
और ये जो हेडिंग है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, कंट्रोल माइनस। अभी मैं यहाँ पर IGST, CGST, SGST इसके बेस पर डिफरेंस फाइंड आउट करता हूँ। तो मैं यहाँ पर टैक्सेबल में यहाँ पर is equal to IGST plus CGST plus SGST enter और इसको कॉपी करके कंट्रोल सी मैं नीचे तक पेस्ट कर देता हूँ। मतलब ये जो है वो टोटल टैक्स है। अभी इसके बेस पर हम गैप को फाइंड आउट करेंगे। तो मैं यहाँ पर टाइप से लेकर GSTN और total tax, control shift down arrow और इसको पाइवट टेबल लगाता हूँ और इसके लिए शॉर्टकट है अल्ट एन वी। यहाँ पर GSTN को मैं रोज में लेता हूँ, यहाँ पर टोटल टैक्स को मैं वैल्यूज में लेता हूँ और यहाँ पर टाइप को मैं कॉलम में लेता हूँ। तो अभी मैं इसको यहाँ से पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी और control alt V, V enter, मतलब स्पेशल पेस्ट। अभी मैं यहाँ पर रॉ टेबल से यहाँ तक सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो और कंट्रोल शिफ्ट एल मतलब फिल्टर, और यहाँ पर मैं डिफरेंस को फाइंड आउट करता हूँ, is equal to two A minus यहाँ पर बुक्स इंटर, और यहाँ से कॉपी करके मैं पूरा नीचे पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। अभी यहाँ पर क्या हुआ है, ये जो GST नंबर है उसका टू ए में कितना है और बुक्स में कितना है और डिफरेंस कितना है, ये फाइंड आउट हो चुका है। अभी यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर GST नंबर नहीं है लेकिन बुक्स में उसकी वैल्यू है, मतलब हमारे टैली में इसका GST नंबर डाला ही नहीं है, इसकी वजह से ब्लैंक आ चुका है। यहाँ पर मैं इनको सिलेक्ट कर देता हूँ, होम टैब में जाता हूँ, यहाँ पर कॉमा लगाता हूँ और डेसिमल को हटा देता हूँ। आपको यहाँ पर फिल्टर को ओपन करना है और यहाँ पर जो डैश और जीरो है इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है, इनको हटाना है और ओके करना है। अभी ये जो पार्टीज है इनमें डिफरेंस है, मतलब ये हमारा GST नंबर नहीं है, इसके वजह से टू ए में कुछ नहीं है, बुक्स में है, इसको आपको फाइंड आउट करना है। अभी ये जो GST नंबर है उसके टू ए में है लेकिन बुक्स में नहीं है, तो आपको रिपोर्ट में जाना है, वहां पर फिल्टर लगाना है और ये जो GST नंबर है उसके बेस पर कहां पर डिफरेंस है उसको फाइंड आउट करना है। अब ये जो पार्टी है उसका टू ए में अलग है और बुक्स में अलग है, तो इस तरह से आप डिफरेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं तो GST नंबर के अलावा यहाँ पर इनवॉइस नंबर को भी ले सकते हैं, लेकिन मोस्टली हमारे GST 2A में और बुक्स में इनवॉइस नंबर अलग-अलग होते हैं। अगर आप सेल्स को रिकंसाइल कर रहे हैं तो यहाँ पर इनवॉइस नंबर को भी ले सकते हैं, मतलब आपका जो गैप है वो यहाँ पर इनवॉइस नंबर वाइज आएगा, क्योंकि सेल्स के अंदर GSTR 1, बुक्स, इसमें जो इनवॉइस नंबर होते हैं वो मोस्टली सेम होते हैं। तो इस तरह से आप annual return के लिए आपके परचेस का जो आईटीसी है उसका reconciliation बना सकते हैं और इसमें जो डिफरेंस है उसको भी इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। अभी मैं आपको ये डिटेल में समझाने वाला हूँ, इसलिए यहाँ पर देर लग सकता है, लेकिन ये 5 मिनट का काम है।
थैंक यू एवरीवन। अगर आपको एक्सेल या GST रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.